दबा अरे दबा सब्सक्राइब को फिर घंटे को दबा फिर देख चलबा तो दोस्तो इस बार की वीडियो है अमेजिंग फैक्ट्स ऑन जर्मन शेपर्ड इन हिंदी जर्मन शेपर्ड को डॉक किंडम का सबसे ज्यादा फाइनेस ऑल परपस डॉक बोला गया है मतलब यह एक ओल परपस वरकर है लेकिन डॉक्स को ऐसा बोलना नीचाहिए कि वह वरकर हैं कि नहीं जर्मन शेपर्ड बहुत लाज है आप देखी सकते हैं बहुत लाज है अगर इनका नैच्रल बीहीवियर देखा जाए तो यह बहुत इजी कोईंग जैसे हैपी को लगी होत इसी ट्रेट की वजह से यह फूट पर बहुत बहुत अराम से करने के लिए बहुत सक्षम होते हैं काम और अब इसकी परसनालेटी की बात हो जाए इसकी परसनालेटी यह स्मार्ट होते हैं हैं confident courageous होते हैं steady होते हैं और a true dog lover dog होता है मतलब यह इतना सुन्दर होता है इतना मतलब क्या कहेंगे भोला भी होता है और मतलब दिमाग वाला भी होता है जैसे कहते हैं beauty with brains यह वैसे ही है energy level जैसे मैंने बता दिया active है तभी police और military के पास है यह बहुत ही जादा active होते हैं और यह पैदा ही होता है काम करने के लिए मतलब एक कमांडो बोला जाएगा मतलब सबको अगर combine करके मैं बोल दूँ बट यह normal dogs भी है जो आम लोग है उनके लिए भी बहुत अच्छे होते हैं यह caring होते हैं जैसे बच्चों के साथ इनका behavior अच्छा होता है और इन्हें कोई supervision की जरुरत नहीं है आपके बच्चे को अपने बच्चे समझ के ही यह प्यार करेंगे दूसरे डॉग के साथ इनका behavior थोड़ा सा खराब है shedding इनकी frequent होती है grooming occasional चाहिए होती है अब training बहुत इगर होते हैं train होने के जैसे आप इसमें देख सकते हैं यह food training हो रही है इसकी तो अब हाइट के वारे में मेल की हाइट 24-26 इंचिस की होती है और फीमेल की 22-24 इंचिस की वेट मेल का 65-90 पाउंड का होता है फीमेल का 50-70 पाउंड का होता है life expectancy दोस्तों इसमें यह आप थोड़े नाखुश होंगे भी 7 से 10 साल मतले 7-10 यहों चीटे यह यह बहुत कम माना गया जितना जीते आ अच्छे से जीते हैं प्लिफुल रहते हैं अब बाकिंग लेविल बहुकते हैं उतना जितनी जरुरुत होती है अब इनकी वर्ल्ड चानल हिंदी को सब्सक्राइब करिए तो थैंक यू